हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RBSE फिजिक्स के क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर फिफ्थ के Important Questions के बारे में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल Physics Junction को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि बाकी चैप्टर्स के Important Questions की वीडियो भी आपको मिल सके। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, उस लिंक पर जाकर के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको एग्ज़ाम टाइम में chapter wise important questions, model paper, pre boards, हर मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले देखते हैं कि चैप्टर जो फिफ्थ है उसका नाम है चुंबकत्व एवं द्रव्य, मैग्नेटिज्म एंड मैटर। अब की बार बोर्ड एग्जाम में इस चैप्टर से तीन क्वेश्चन आने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन रहेगा रिक्त स्थान, फिल इन द ब्लैंक्स, आधे नंबर का एक ही प्रश्न आएगा। फिर दूसरा है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, यानी कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, यहाँ से एक ही प्रश्न आएगा एक नंबर का। फिर आएगा लघुत्तरात्मक प्रश्न, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, 1.5 नंबर का आएगा। कुल मिलाकर के बोल सकते हैं कि ये चैप्टर रहेगा 3 नंबर का। सबसे पहले रिक्त स्थान की बात करते हैं। पहला है कि ध्रुव प्रबलता का मात्रक, आपसे यूनिट पूछी है पोल स्ट्रेंथ की। देखिए पोल स्ट्रेंथ की जो यूनिट है वो कितनी होती है, एम्पियर इंटू मीटर। दूसरा है अनुचुंबकीय पदार्थ प्रबल चुंबकीय क्षेत्र की ओर होते हैं। देखिए अनुचुंबकीय है तो ये क्या होंगे, आकर्षित होंगे, हम बोल सकते हैं ये होंगे आकर्षित। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ प्रबल चुंबक से प्रबल चुंबक की ओर होते हैं, मतलब डायमैग्नेटिक मटेरियल की बात हो रही है यहाँ पर, वो क्या होते हैं, प्रतिकर्षित होते हैं, रिपल्शन होता है उनका, बोल सकते हैं ये होंगे प्रतिकर्षित। नेक्स्ट है कि अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति आपसे क्या पूछी है, मैग्नेटिक सस्केप्टिबिलिटी पूछी है, किसकी, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस की। अब ये हमेशा कैसी होती है सर, ये होती है पॉजिटिव अनुचुंबकीय पदार्थ की। फिर नेक्स्ट पूछ रखी है प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति। अब की बार आपसे डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की पूछ ली है, मैग्नेटिक सस्केप्टिबिलिटी कैसी होगी, प्रतिचुंबकीय पदार्थ की नेगेटिव होती है, ऋणात्मक होती है। और अतिचालक पदार्थों की अगर पूछ ली जाए तो सुपर कंडक्टिव सब्सटेंस की, ये कैसी होती है, ये भी नेगेटिव होती है, क्योंकि अतिचालक जो पदार्थ होते हैं वो किसका प्रकार होते हैं, प्रतिचुंबकीय पदार्थ का ही प्रकार होते हैं, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस ही होते हैं सुपर कंडक्टिव सब्सटेंस।
नेक्स्ट प्रश्न है, चुंबकीय आघूर्ण की दिशा की ओर चुंबकीय अक्ष के अनुदिश होती है। आपसे डायरेक्शन पूछिए किसकी, मैग्नेटिक मूवमेंट की, कि वो मैग्नेटिक एक्सिस के अलोंग किस डायरेक्शन में होती है। हमेशा याद रखना है वो south pole to north pole होती है। किधर से किधर? साउथ टू नॉर्थ, यानी कि दक्षिण से उत्तर की ओर। फिर नेक्स्ट है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक है। देखिए आपसे अब की बार मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की एसआई यूनिट पूछी गई है, जो कितनी होती है, ampere into metre square. Next है कि छड़ चुंबक के बाहर चुंबकीय प्रेरण की बल रेखाओं किस दिशा में गमन करती है। देखिए छड़ चुंबक के बाहर जो है, यानी कि एक बार मैग्नेट के आउटसाइड के अंदर आपसे पूछा है मैग्नेटिक इंडक्शन फोर्स लाइन की डायरेक्शन, ये होती है नॉर्थ टू साउथ, यानी कि उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तरी ध्रुव से दक्षिण ध्रुव की ओर। नेक्स्ट है कि चुंबकीय द्विध्रुव का एक उदाहरण है, एग्जाम्पल पूछ लिया आपसे मैग्नेटिक डाइपोल का, इसका आंसर क्या होगा, करंट लूप, यानी कि धारावाही लूप। फिर हम बात करते हैं अति लघुत्तरात्मक प्रश्न की। यहां से सबसे पहला अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है कि चुंबकत्व में गाउस के नियम का सूत्र लिखो। आपको फॉर्मूला लिखना है गॉस लॉ का, किसके लिए, मैग्नेटिज्म के लिए। गॉस लॉ इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर भी आया था, यहाँ मैग्नेटिज्म वाला लिखना है। अगर उसके स्टेटमेंट की मैं बात करूँ तो स्टेटमेंट क्या होता है कि चुंबकीय क्षेत्र में बंद पृष्ठ से, चुंबकीय क्षेत्र में बंद पृष्ठ से निर्गत नेट चुंबकीय फ्लक्स सदैव कितना होता है, सदैव जीरो होता है। ये इसका स्टेटमेंट रहेगा और इसका फॉर्मूला कितना हो जाएगा, बंद पृष्ठ का समाकलन B vector dot D S vector. ये चुंबकीय फ्लक्स को डिनोट करता है। ये हमेशा कितना रहेगा, ये हमेशा जीरो रहेगा। इस प्रश्न को बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला। नेक्स्ट है कि चुंबक की ज्यामितीय लंबाई व प्रभावकारी लंबाई में क्या संबंध है। मतलब रिलेशन बताना है आपको ज्योमेट्रिकल लेंथ और इफेक्टिव लेंथ के बीच में। तो जो प्रभावकारी लंबाई होती है, जो प्रभावकारी लंबाई यानी कि इफेक्टिव लेंथ है वो इक्वल होती है five by six geometrical length के, यानी कि चुंबक की ज्यामितीय लंबाई के। ये रिलेशन है। नेक्स्ट है कि उत्तरी ध्रुव व दक्षिणी ध्रुव में ध्रुव प्रबलता लिखिए। आपको पोल स्ट्रेंथ लिखनी है किस किस के लिए, नॉर्थ पोल और साउथ पोल के लिए। तो अगर मैं बात करूँ नॉर्थ पोल की, इसके लिए जो ध्रुव प्रबलता होती है वो हमेशा पॉजिटिव होती है। और अगर बात करूँ मैं साउथ पोल की यानी कि दक्षिणी ध्रुव की, इसके लिए जो ध्रुव प्रबलता होती है वो हमेशा कैसी होती है, नेगेटिव एम होती है। फिर है कि प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय और लोह चुंबकीय की आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता म्यू आर का अमाउंट लिखना है। आपसे वैल्यू पूछी है किसकी, रिलेटिव मैग्नेटिक परमेबिलिटी की, किसके लिए, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, प्रतिचुंबकीय पदार्थ की, डायामैग्नेटिक। जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं इनके लिए म्यू आर का जो अमाउंट है वो हमेशा एक से कम होता है। दूसरी जो बात करते हैं वो हम करते हैं अनुचुंबकीय की। अनुचुंबकीय जो पदार्थ होते हैं उनके लिए म्यू आर का अमाउंट हमेशा एक से होता है बड़ा। और लोह चुंबकीय पदार्थ की अगर बात करें तो लोह चुंबकीय पदार्थों के लिए म्यू आर का अमाउंट एक से बहुत बड़ा होता है। अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस साल एग्जाम के लिए, इन तीनों में से एक चीज़ आ सकती है आपको। फिर है चुंबकन तीव्रता का सूत्र, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिज्म, फॉर्मूला पूछा है आपको। अब देखिए चुंबकन तीव्रता को हम डिनोट करते हैं आई से। आई का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, चुंबकन आघूर्ण बटा आयतन वी। इसी को हम लिख सकते हैं एम इंटू एम बटा ए। यहाँ पर एम जो है वो ध्रुव प्रबलता है और ए क्या है, क्षेत्रफल है। अगर हमसे परिभाषा भी पूछ लिए कोई चुंबकन तीव्रता की, हम बोल सकते हैं ध्रुव प्रबलता और क्षेत्रफल का अनुपात ही क्या होता है, चुंबकन तीव्रता होता है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिज्म होती है, पोल स्ट्रेंथ और एरिया की रेशो। नेक्स्ट है देखिए कि चुंबकन क्षेत्र का सीजीएस मात्रक लिखो। सीजीएस यूनिट आपसे पूछ ली गई है मैग्नेटाइजिंग फील्ड की, ये होती है ऑरेस्टेड।
ओरेस्टेड। सातवां प्रश्न है कि चुंबकीय प्रवृत्ति का सूत्र लिखो। मैग्नेटिक सस्केप्टिबिलिटी का आपको फॉर्मूला पूछ लिया गया है। सबसे पहले तो मैग्नेटिक सस्केप्टिबिलिटी को डिनोट किससे करते हैं? काई से करते हैं, और इसका फॉर्मूला होता है आई बटा एच। यहाँ पर आई क्या चीज़ है? आई है चुंबकन तीव्रता, अभी हम बात करके आए थे। और एच क्या चीज़ होता है? चुंबकन क्षेत्र। तो इन दोनों का अनुपात होता है चुंबकीय प्रवृत्ति। फिर इसकी अगर परिभाषा भी पूछ ली जाए आपसे तो वो क्या होगी कि प्रति एकांक प्रति एकांक चुंबकन क्षेत्र लगाने पर पदार्थ की चुंबकन पदार्थ की चुंबकन तीव्रता को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। देखिए, ये है चुंबकीय प्रवृत्ति की परिभाषा। और यहाँ से इसका मात्रक पूछ लिया जाता है कई बार, तो इसका मात्रक क्या है? ये तो एक मात्रकहीन राशि है। विमा भी पूछ ली जाए तो विमाहीन होती है, इसकी कोई विमा और कोई मात्रक नहीं है। आठवें प्रश्न पर चलते हैं, जो है कि आपेक्षिक पारगम्यता तथा चुंबकीय प्रवृत्ति में संबंध, फॉर्मूला बताना है आपको किस किस के बीच में, रिलेटिव मैग्नेटिक परमेबिलिटी और मैग्नेटिक सस्केप्टिबिलिटी के बीच में रिलेशन क्या होता है, म्यू आर और काई के बीच में रिलेशन ये होता है mu R is equal to one plus chi. Next देखिए कि वे पदार्थ जिनमें अणुओं के चुंबकीय आघूर्ण शून्य होते हैं क्या कहलाते हैं? जिनके अंदर मैग्नेटिक मूवमेंट जीरो होता है वो क्या होते हैं? वो प्रतिचुंबकीय पदार्थ, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं। ये प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम के अंदर आ जाता है, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखिएगा इसको।
नेक्स्ट है कि छड़ चुंबक को बाह्य चुंबकीय क्षेत्र बी में रखने पर उस पर कितना नेट बल लगता है और बल आघूर्ण कितना होगा। आपको नेट फोर्स पूछा है एक बार मैग्नेट पर जो वर्क करता है जब उसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया जाए, और टॉर्क का अमाउंट भी आपसे पूछ लिया गया है। जब भी कभी आप एक छड़ चुंबक को बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखते हो तो उस पर लगने वाला बल सदैव कितना होगा, जीरो होगा, और उस पर जो टॉर्क लगेगा उसका अमाउंट कितना होगा, वो होगा एम बी साइन थीटा रहेगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर, जो है ग्यारहवां, कि चुंबकीय क्षेत्र बी और चुंबकन क्षेत्र एच व माध्यम की पारगम्यता म्यू के बीच में संबंध लिखो। आपको रिलेशन बताना है मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड और परमेबिलिटी ऑफ मीडियम के बीच में। देखिए जो माध्यम की पारगम्यता म्यू होती है वो होती है किन किन का रेशो, चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकन क्षेत्र का रेशो होती है, इनके बीच में रिलेशन रहता है mu is equal to B बटा एच। फिर हम बारहवां प्रश्न देखते हैं कि 0.1 मीटर प्रभावी लंबाई के छड़ चुंबक के ध्रुवों की ध्रुव प्रबलता 40 एम्पियर इंटू मीटर है, इसके चुंबकीय आघूर्ण की गणना करो। आपको गणना किसकी करनी है, वो करनी है pole strength of the pole of a bar magnet of effective length 0.1 metre is 40 ampere into metre, calculate its magnetic moment. Magnetic moment निकालना है। देखिए चुंबकीय आघूर्ण या फिर मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला होता है कितना, ध्रुव प्रबलता इनटू लेंथ। ध्रुव प्रबलता कितनी दे रखी है यहाँ पर 40, इनके बीच की लेंथ दे रखी है 0.1, ये हो जाएगा 4 एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर। इस प्रश्न का उत्तर है। नेक्स्ट है कि प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय और लोह चुंबकीय पदार्थों की चुंबकीय प्रवृत्ति की ताप पर निर्भरता बताओ। आपको टेम्परेचर डिपेंडेंस एक्सप्लेन करना है किन किन का, temperature dependence of magnetic susceptibility of diamagnetic, paramagnetic and ferromagnetic materials. सबसे पहले हम प्रतिचुंबकीय की बात करते हैं, यानी कि डायामैग्नेटिक सब्सटेंस की। देखिए जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं, ये जो इनके लिए जो चुंबकीय प्रवृत्ति है इसका जो मान है ना वो ताप पर निर्भर ही नहीं करता है। मैं ऐसा बोल सकता हूँ काई का मान ताप पर निर्भर नहीं करता है। आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि वो कौन से पदार्थ है जिनके लिए चुंबकीय प्रवृत्ति का मान यानी कि काई का मान टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता, तो उनका जवाब होगा प्रतिचुंबकीय पदार्थ। दूसरा होते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ। अगर हम अनुचुंबकीय पदार्थों की बात करें तो अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए जो अमाउंट ऑफ काई है वो ताप के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, और यहाँ पर ये जो ताप है वो कौन सा है, परम ताप है। तो हम कह सकते हैं कि चुंबकीय प्रवृत्ति का मान परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है किसमें, अनुचुंबकीय पदार्थों में। और लास्ट बच जाते हैं लोहे चुंबकीय पदार्थ। और लोहे चुंबकीय जो पदार्थ होते हैं उनके लिए जो काई का अमाउंट है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है टी माइनस टी सी। यहाँ पर टी सी कौन सा ताप है, क्यूरी ताप, यानी कि लोहे चुंबकीय पदार्थों में काई का अमाउंट है वो क्यूरी ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है। चौदहवें प्रश्न की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में पूछा जाएगा कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ यानी कि डायामैग्नेटिक सब्सटेंस कौन से होते हैं। तो कुछ पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में मंद चुंबकित होते हैं। अब विपरीत दिशा में मंद चुंबकित होने का मतलब प्रतिकर्षित होना है। ऐसे पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र से प्रतिकर्षित होते हैं और इन्हें क्या बोलते हैं, प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। Some substance which are less magnetized in opposite direction when placed in external magnetizing field are called diamagnetic substance. परिभाषा के अलावा इनके एग्जाम्पल पूछे जा सकते हैं आपसे। जिंक हो गया, जैसे आपका कॉपर हो गया, आपका सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, NaCl है, H2O है, आपसे एग्जाम्पल पूछे जा सकते हैं। फिर इनसे पूछा जाता है कि इनका M का अमाउंट कितना है, यानी कि चुंबकीय आघूर्ण का अमाउंट कितना है। प्रतिचुंबकीय पदार्थों के लिए चुंबकीय आघूर्ण जीरो है, म्यू आर का अमाउंट लेस देन वन है, और इनके लिए जो चुंबकीय प्रवृत्ति होती है वो कैसी होती है, नेगेटिव होती है। तो परिभाषा, एग्जाम्पल और तीन ये प्रश्न सारे इंपॉर्टेंट है प्रतिचुंबकीय पदार्थों के लिए। फिर आते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ। अनुचुंबकीय पदार्थ हम कह सकते हैं पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस। तो कुछ पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में मंद चुंबकित होते हैं। ऐसे पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र से आकर्षित होते हैं, इन्हें अनुचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। जो प्रतिचुंबकीय थे वो चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में मंद चुंबकित हुए थे और ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में मंद चुंबकित हुए हैं। इसका मतलब इनमें अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, आकर्षित हो रहे हैं, इन्हें हम बोलेंगे अनुचुंबकीय पदार्थ।
कह सकते हैं some substance are less magnetized along the direction of magnetic field when placed in external magnetizing field are called paramagnetic substance. Example इनके देखा जाए, सोडियम है, एल्यूमिनियम है, मैग्नीशियम है, ऑक्सीजन है, और अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए amount of mu R is greater than one. And chi का अमाउंट क्या होता है, पॉजिटिव होता है। अब काई के अमाउंट में एक चीज़ और पूछी जाती है कि पॉजिटिव होने के साथ और क्या होता है, तो वो कम होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता। इनके लिए पॉजिटिव जरूर है लेकिन एक के आसपास वाली वैल्यू रहती है। फिर आते हैं लोह चुंबकीय पदार्थ, यानी कि लोह चुंबकीय पदार्थ फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। कुछ पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में प्रबल रूप से चुंबकित हो जाते हैं, इन्हें हम लोह चुंबकीय पदार्थ कहते हैं। Some substance are highly magnetized in the direction along the direction of a magnetic field when placed in external magnetizing field. These substance are called ferromagnetic substance. देखिए इनके लिए अमाउंट ऑफ म्यू आर क्या होता है, एक से बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। काइक है जो चुंबकीय प्रवृत्ति, उसका अमाउंट प्लस पॉजिटिव होता है और बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपको कोई एग्जाम्पल दे दिया, मान लीजिए किसी का चुंबकीय प्रवृत्ति का मान सौ है, तो वो क्या होना चाहिए, तो फिर वो लोहे चुंबकीय होगा, क्योंकि उसका पॉजिटिव भी है और एक से बहुत ज़्यादा है। और ये क्या होते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में प्रबल रूप से चुंबकित होते हैं, यानी कि इन पर ज़्यादा आकर्षण बल लगता है लोहे चुंबकीय पदार्थों पर। फिर आता है कि चुंबकीय आघूर्ण क्या है, इसका एसआई मात्रक भी लिखो। आपको मैग्नेटिक मूवमेंट का डेफिनेशन और एसआई यूनिट पूछ ली गई है, तो मैं बोल सकता हूं कि जो चुंबक है, चुंबक की ध्रुव प्रबलता व उसकी प्रभावकारी लंबाई का गुणनफल क्या कहलाता है, चुंबकीय आघूर्ण कहलाता है। चुंबकीय आघूर्ण एक सदिश राशि है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। इसको एम वेक्टर से डिनोट करते हैं। इसका formula M vector is equal to ध्रुव प्रबलता पोल स्ट्रेंथ इनटू प्रभावकारी लंबाई एल होता है। इसका जो मात्रक है वो होता है कितना, एम्पियर इनटू मीटर स्क्वायर रहता है। फिर हम बात करते हैं लघुत्तरात्मक प्रश्नों की कि जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं वो क्या है, इनके कोई दो गुणधर्म लिखो, जिनमें से एक गुणधर्म बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये परस्पर काटती क्यों नहीं है। ठीक है, इनका ये कि चुंबकीय जो बल रेखाएं हैं, चुंबकीय बल रेखाएं काटती नहीं है। ये वाला क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है कि क्यों नहीं काटती। फिर है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और उसके टू प्रॉपर्टीज़ पूछ ली। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे चुंबकीय द्विध्रुव पर लगने वाला बल आघूर्ण का व्यंजक प्राप्त करो। Torque on a bar magnet in magnetic field, आपको टॉर्क्यू का फॉर्मूला इसमें ड्राइव करके बताना है। या ये ब्लूप्रिंट में भी दिया हुआ है कि किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में स्थित प्रतिचुंबकीय अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचिए। आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ड्रॉ करनी है डायामैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए जब उनको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया जाए। तो ये जो पहला डायग्राम है ये है प्रतिचुंबकीय पदार्थ का, ये किसका है? प्रतिचुंबकीय पदार्थ का, और ये है अनुचुंबकीय पदार्थ का। कुछ इस तरीके की आपको क्या मिलती है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं देखने को मिलती है। अगर आपने प्रतिचुंबकीय रखा है तो कुछ ऐसी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं मिलेगी, क्योंकि इसमें क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है, चुंबक के अंदर से तो निकलेगी नहीं बल रेखाएं, और अनुचुंबकीय है इनमें आकर्षण होता है तो इनके अंदर से चुंबकीय बल रेखाएं निकलेगी। फिर है चुंबकीय प्रवृत्ति व आपेक्षिक चुंबकनशीलता के मध्य संबंध स्थापित करो। मैग्नेटिक परमेबिलिटी और सस्केप्टिबिलिटी के बीच, बीच में रिलेशन आपको करना है। फिर डेफिनेशन है, दो डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, चुंबकन तीव्रता की और चुंबकीय पारगम्यता की। Intensity of magnetization and magnetic permeability, ये दोनों ही डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। एक प्रश्न और इंपॉर्टेंट है कि वो मैं आपको बता देता हूं कि प्रतिकर्षण ही, प्रतिकर्षण ही चुंबकत्व का प्रमाण है। प्रतिकर्षण ही चुंबकत्व का प्रमाण है। क्यों? ये प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे। देखिए मान लीजिएगा ये एक आपके पास कोई मटेरियल है, मैंने पूछा कि ये चुंबक है कि नहीं है, तो हम कैसे चेक करेंगे? मैं इसके पास एक चुंबक लेकर के आऊँगा, एक और चुंबक। अगर ये चुंबक लाने पर ये चुंबक और ये वाला जो मटेरियल जिसको मुझे चेक करना है कि ये क्या है, अगर ये दोनों आकर्षित हो रहे हैं तो देखिए हो सकता है ये चुंबक हो या फिर हो सकता है कोई लोहे का टुकड़ा हो, फिर चुंबक से तो लोहे का टुकड़ा भी आकर्षित हो जाता है। तो आकर्षण से तो मैं नहीं बता सकता कि ये चुंबक है या नहीं है, पर अगर इस चुंबक को पास लाने पर ये वाला टुकड़ा प्रतिकर्षित होकर के दूर जा रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये पक्का ही चुंबक है, क्योंकि इसमें हुआ क्या होगा, समान ध्रुव पास में आए होंगे तभी ये दूर गया है। अगर लोहे का टुकड़ा होता तो आकर्षित होता, लेकिन ये प्रतिकर्षित हुआ है, रिपल्सन इसके अंदर हुआ है। इसका मतलब 101% यहाँ पर क्या होगा, ये वाला जो दिया हुआ मटेरियल है ये क्या होगा, आपका चुंबक ही होगा। तो मैं कह सकता हूँ कि प्रतिकर्षण ही चुंबकत्व का प्रमाण है। अगर आपको चुंबक चेक करना है कि चुंबक है या नहीं है तो हमें प्रतिकर्षण की हेल्प लेनी पड़ेगी। प्रतिकर्षण से ही हम बता सकते हैं कि दिया हुआ मटेरियल चुंबक है या क्या है। तो बच्चों ये थे आपके चैप्टर फिफ्थ के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस सारे, जिसमें आपके एग्जाम में तीन प्रश्न आने वाले हैं, जिनमें से एक रिक्त स्थान, दूसरा वेरी शॉर्ट और लास्ट वाला शॉर्ट टाइप क्वेश्चन रहेगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।